Hello friends, welcome to my exam review point में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं आज के इस वीडियो में SSC GD cut off के बारे में। तो फ्रेंड्स बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन कितना होगा और आपकी जो आंसर की है कब तक आएगी, SSC GD cut off 2024 expected cut off क्या रहने वाली है और इतने नंबर हैं तो आप दौड़ना शुरू कर दीजिए सभी स्टेट की कट ऑफ इस वीडियो में। तो फ्रेंड वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपके पास जल्द से जल्द नोटिफिकेशन पहुंच सके। फ्रेंड मैं जब तक जुड़ा रहूँगा आपके साथ, जब तक आपकी फाइनल ज्वाइनिंग तक नहीं हो जाती है, जब भी फिजिकल का इन्फॉर्मेशन आएगी या कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएगी, सबसे पहले मैं आपको इस यूट्यूब चैनल पर जानकारी देता रहूँगा। ओके, तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा फ्रेंड पिछले साल की कट ऑफ के बारे में। पिछले साल की कट ऑफ क्या रही थी, उसके हिसाब से इस बार की कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो SSC GD पिछले साल की कट ऑफ 2023 की। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं फ्रेंड्स 2023 की final cut off. Friend final cut off क्या रही थी, चलिए बात करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड जो जनरल की कट ऑफ गई थी, ओबीसी जो जनरल की मतलब जैसे जो कट ऑफ मैं बता रहा हूँ बड़े बड़े स्टेट के बता रहा हूँ, जैसे कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, जिनको अलग अलग राज्यों की अच्छी अच्छी कट ऑफ जाती है, उस राज्यों की मैं कट ऑफ लेके आया हूँ। तो फ्रेंड जैसे कि जनरल की कट ऑफ गई थी फाइनल कट ऑफ, जिसमें बीएसएफ कौन सी बीएसएफ मिली थी 127 नंबर पर मिली थी। ओबीसी की बात करें, ओबीसी मिली थी 125 नंबर पर, बीएसएफ मिली थी 125 नंबर पर। ईडब्ल्यूएस ईडब्ल्यूएस स्टूडेंट को 122 नंबर पर मिल गई थी बीएसएफ। बात करते हैं फ्रेंड एससी कैटेगरी में, एससी कैटेगरी बात करें फ्रेंड 114.5 नंबर पर बीएसएफ मिली थी स्टूडेंट को, मध्य प्रदेश का था एससी कैटेगरी से, और एसटी कैटेगरी की 114 पर फाइनल सिलेक्शन हो गया था। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, तो ये तो रहा था फ्रेंड्स क्या फाइनल सिलेक्शन, लेकिन इसके पहले क्या जो आपको हुआ था फिजिकल के लिए बुलाया गया था, तो उसमें मैं बता दूं आपको जैसे कि ओबीसी था 119.5 या 6 पे बुला लिया गया था फिजिकल के लिए ओबीसी मध्य प्रदेश से, और जनरल की 120 पॉइंट कुछ पर बुला लिया गया था। एससी को फ्रेंड 108 नंबर पर बुला लिया गया था और ईडब्ल्यूएस वाले को 116 नंबर पर बुला लिया गया था फिजिकल के लिए। ये पर्सन फिजिकल की गई थी। अब बता दें फ्रेंड्स इस बार की क्या रहने वाली है। सबसे पहले तो मैं आपको तीन डिफरेंट बता देता हूँ, जैसे कि इस बार वैकेंसी छब्बीस हज़ार है, उस बार उस टाइम कितनी थी पचास हज़ार, यानी कि सीधा आधा का अंतर है, कितना आधा, आधी कम वैकेंसी है। दूसरा अंतर क्या है फ्रेंड, इसमें पर्सनल नेगेटिव मार्किंग क्या थी एक बटे चार की थी, इस बार क्या है एक बटे आठ की नेगेटिव मार्किंग है। दूसरा स्टेप ए है। तीसरा स्टेप है फ्रेंड्स, इस बार पेपर बहुत ईजी आया है, इस बार ईजी आया और जो पिछले साल था उससे उसका बहुत कठिन था, उसके हिसाब से इस साल इजी पेपर आया जो एक घंटे में नॉर्मल स्टूडेंट कर सकता था। उसके बाद थोड़ी वैकेंसी की भी इंक्रीज हुई है, जैसे कि इस बार फॉर्म डले हैं सैंतालीस लाख और उस टाइम डले थे चौवन लाख, 2023 में डले थे चौवन लाख और इस साल डले हैं सैंतालीस लाख, ये सबसे बड़ा अंतर है। अब चलिए बात करते हैं फ्रेंड्स 2024 की एक्सपायर्ड कट ऑफ फिजिकल के लिए कितनी रहने वाली है, ओनली फिजिकल के लिए। उसके बाद मैं बताऊंगा फाइनल कट ऑफ, उसके बाद मैं बताऊंगा आपके आंसर की किस दिन आएगी, किस टाइम पर आएगी। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहे। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए फ्रेंड बात करते हैं 2024 की एक्सपायर्ड कट ऑफ फिजिकल के लिए। फिजिकल के लिए फ्रेंड जैसे आपकी जो जनरल कैटेगरी के हैं, अगर जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके 125 नंबर हैं तो आपको फिजिकल के लिए कन्फर्म में बुला लिया जाएगा। और फ्रेंड अगर ओबीसी की ओबीसी कैटेगरी है और अगर आपके 123 नंबर हैं तो आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। ओनली ये फिजिकल के लिए कट ऑफ है, फिजिकल के लिए इतने नंबर पर बुला लिया जाएगा। और अगर फ्रेंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो फ्रेंड अगर आपके 122 नंबर है, 122 नंबर है तो आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। एससी कैटेगरी में 117 नंबर पर आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। और एसटी कैटेगरी को 112 नंबर पर आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। ये है फ्रेंड्स फिजिकल के लिए। क्या है फ्रेंड्स, इस बार पेपर थोड़ा बहुत इजी था, बहुत इजी जो नॉर्मल स्टूडेंट कर रहा था, मैथ, रीजनिंग, हिंदी, जीके सब नॉर्मल। और फ्रेंड बता दें आपको जो फाइनल फाइनल रहेगी कट ऑफ बहुत अच्छे स्तर की रहेगी। कोई स्टूडेंट माने या ना माने, लेकिन आपको मानना है कि इस बार कट ऑफ है बहुत अच्छे स्तर की रहने वाली है, क्योंकि पेपर बहुत ईजी था, नेगेटिव मार्किंग थी, एक बटे आठ थी, सब लोगों ने तुक्का लगाने का मौका मिला, सब लोगों ने तुक्का लगाया। और ऐसे नहीं सभी लोगों ने अस्सी अस्सी भी अटैम्प्ट किए, किसी ने पचहत्तर अटैम्प्ट किए, जिन पर साठ क्वेश्चन बनाए थे उन्होंने भी पचहत्तर अटैम्प्ट किए। इस बार तुक्का मिलने तुक्का लगाया और उनको भी मौका मिल चुका है, इसलिए इस बार कट ऑफ अच्छी रहेगी। आगे बात करते हैं इसकी फाइनल कट ऑफ क्या रहने वाली है। जैसे कि फ्रेंड अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, जनरल कैटेगरी से हैं, अगर 130 से लेके आपके 132 नंबर आते हैं जनरल कैटेगरी में तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड जो मैंने ये नंबर बताया फिजिकल के लिए, अगर आपके इसके बीच में दो तीन नंबर इधर उधर होते हैं तो आपको फिजिकली तैयारी कर देना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड इसका सबसे बड़ा स्कोर रहेगा किसका रहेगा, नॉर्मलाइजेशन का। नॉर्मलाइजेशन में हद से हद स्कोर बढ़ता है ग्यारह से लेकर तेरह नंबर तक, और नॉर्मल एक से एक से लेके ग्यारह से तेरह नंबर, और नॉर्मल स्टूडेंटों के सात से आठ नंबर बढ़ ही जाते हैं। कम तो बहुत कम ही होते हैं, बहुत कम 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 होते हैं, जिनकी किस्मत बहुत ही घटिया होगी शायद उन्हीं के नंबर कम होंगे, लेकिन हद है कि नंबर बढ़ते हैं। और नॉर्मल स्टूडेंटों के जो पेपर के हिसाब से सात से आठ नंबर बढ़ ही जाते हैं। अगर आपके इस स्कोर से दो चार नंबर इधर उधर भी है तो आप फिजिकली तैयारी कर सकते हो अपनी। और अभी तक आंसर की नहीं आई, आंसर की आने के बाद मैं एक और कट ऑफ की वीडियो बनाऊंगा, उससे स्तर से अच्छे से मैं बता दूंगा कि इसकी फाइनल कट ऑफ इतनी जाएगी, इसके रनिंग के लिए इतने पर बुला लिया जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स ओबीसी की कट ऑफ फाइनल कितनी जाएगी, एक सौ उनतीस से लेके एक सौ इकतीस पर फाइनल कट ऑफ हो जाएगी।
ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ 128 नंबर से लेकर 130 नंबर पर फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा इतने नंबरों पर। एससी कैटेगरी की 124 से लेकर 126 नंबर पर इतने पर बुला लिया जाएगा और एसटी कैटेगरी को 118 से लेकर 120 नंबर पर बुला लिया जाएगा फाइनल कट ऑफ है। अब फ्रेंड ये तो रही है बड़े बड़े स्टेट, स्टेट मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, जहाँ पर राजस्थान, जहाँ पर कॉम्पिटिशन बहुत अच्छे लेवल का अधिक है। लेकिन फ्रेंड जैसे कि कुछ नक्सली का एरिया है और कुछ जैसे कि आंध्र प्रदेश है और वहाँ पर मिजोरम है, मणिपुर है, त्रिपुरा है, इसकी कट ऑफ कम रहती है, तो उसकी कट ऑफ बहुत कम ही रहेगी। इस हिसाब को मानना नहीं चल रहा है कि आपको ये कट ऑफ रहेगी, इससे बहुत ही कम कट ऑफ जाती है उसकी, तो ये नहीं मानना क्योंकि ये बड़े बड़े स्टेटों के लिए कट ऑफ है। अब बात करते हैं फ्रेंड आगे। अब माना फ्रेंड जैसे कि आपकी जो आंसर की है कब तक आएगी, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो आपका एग्जाम हुआ था 20 फरवरी से स्टार्ट हुआ था और 7 मार्च तक आपका एग्जाम चलना था। 20 तारीख से लेकर 7 मार्च तक एग्जाम चलना था। उसके बाद फ्रेंड क्या हुआ, एक जो नोटिस आया मैं आपको दिखा देता हूँ आंसर की कब तक आएगी, ये आप देख लीजिए। यहाँ पर मैंने एक नोटिस नोटिस डाल दिया है, यहाँ पर देख लीजिए, कांस्टेबल जीडी नोटिस ये आप देख लीजिए डला है। इसमें 20 तारीख से शुरू हुआ था 7 मार्च तक, लेकिन इसमें क्या हुआ 11 और 12 मार्च को भी एग्जाम है, यानी कि कुछ रीजन के उसमें एग्जाम रह चुके थे, छूट गए थे, जिसका अभी एग्जाम नहीं हुआ था। तो एक रीजन का एग्जाम नहीं हुआ तो उसका एग्जाम होना है और उसका या आज 11 तारीख है, आज एग्जाम होगा और कल एग्जाम 12 को होगा। तो फ्रेंड या तो SSC वाले ये करेंगे कि अगर आप लोगों को एक रीजन का छोड़ कर अगर आंसर की देते हैं तो आज शाम तक इवनिंग तक आपको इसकी आंसर की देखने को मिल जाएगी। अगर इसकी नहीं देते हैं तो फ्रेंड ये सभी रीजन की मानी यानी कि कल और आज एग्जाम होने के बाद ही इसकी आंसर की देंगे। और इसकी आंसर की है अगर आज नहीं आती तो इसके बाद इसकी आंसर की 15 मार्च को कन्फर्म में आ जाएगी। अगर आज नहीं आती तो फिर कल और परसों भी नहीं आएगी, इसकी आंसर की 15 मार्च को ही आएगी। फिर आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, आपको फ्रेंड मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है, इस पर मैं सबसे पहले नोटिफिकेशन डाल देता हूँ। कल मैंने यहाँ पर डाल दिया था कि SSC GD answer की कल आएगी, वेट करो, नहीं तो ये 15 मार्च को आएगी। और मैंने सीधे यहाँ पर लिंक भी डाल दिया है, सीधा आपको लिंक पर क्लिक करना है और आपको अपनी आंसर की खुल के आ जाएगी ऐसे। तो फ्रेंड सीधा आपको मैंने लिंक डाल दी है वहाँ पर, सीधे आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हुआ है मेरे ग्रुप में ज्वाइन हुआ पर जैसी भी आपकी लिंक तुरंत खुलेगी या एक्टिव होगी मैं तुरंत सूचना कर दूंगा। तुरंत आपको सीधा लिंक पर क्लिक करने के बाद आंसर की खुल के आ जाएगी। आंसर की पर अपना रोल नंबर डाल देना है और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के या पासवर्ड डाल के लॉगिन कर देना, उसकी आपकी आंसर की खुल के आ जाएगी। आंसर की खुल के आ जाएगी, आपको पता चल जाएगी आपके क्वेश्चन कितने सही है, आंसर की किस तरह से दिखेगी मैं आपको बता देता हूँ। इस तरह से आपकी आंसर की खुल के आ जाएगी। जैसे इसका राइट आंसर एक है और इसने चौ-, चौथा लगाया है, इस तरह से आपकी आंसर की देखना स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपके पास जल्द से जल्द नोटिफिकेशन पहुंच सके। और टेलीग्राम का ग्रुप जरूर ज्वाइन करें जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।